আমি বাংলায় দেখি স্বপ্ন, আমি বাংলায় বাঁধি সুর, আমি এই বাংলার মায়া ভরা পথে হেঁটেছি এতটা দূর।
नमस्कार, मैं शीतल पी सिंह, satya hindi dot com पर आपका स्वागत है। मैं बंगाल में हूँ, जैसा कि मैंने अपने पिछले वीडियो में कहा था, उस कार्यक्रम के अनुसार मैं बंगाल में हूँ और अगले लगभग एक सप्ताह मैं यहाँ रहूँगा। बहुत सी जगहों पे जाऊँगा, बहुत सी प्रमुख हस्तियों से मिलने की कोशिश करूँगा, उनको फॉलो करूँगा और उसके बारे में आप तक पहुँचाऊँगा कि मुझे यहाँ आने पर क्या अनुभव हो रहा है, कि क्या हो रहा है बंगाल में, जिसको लेकर पूरे देश में एक कौतूहल बना हुआ है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने अपनी बहुत बड़ी सामर्थ्य जो उसके पास ही है और किसी के पास इस देश में नहीं है, वो बंगाल में झोंक रखी है। सारे देश का मीडिया यहाँ है, बहुत सारे चैनल इस दौरान यहाँ क्रिएट हुए हैं, नए शुरू हुए हैं और बहुत सारे राष्ट्रीय चैनलों ने अपनी स्थानीय इकाइयाँ बांग्ला भाषा की खोली हैं और इस वजह से एक सारे देश में बंगाल के चुनाव को लेके एक बहुत ही कौतूहल है मन में कि क्या वहाँ होने वाला है। कुछ सर्वेक्षण हुए हैं, उनके नतीजे आप लोगों ने टेलीविज़न चैनलों पर, अखबारों में पढ़े हैं, मीडिया के और हिस्सों में पढ़े हैं, उसके बारे में मैं रिपीट नहीं करूँगा। मेरे बहुत सारे दोस्त दिल्ली से आए हुए हैं जो स्पॉट रिपोर्ट्स बहुत सारी आपके पास अपने वीडियोस में, अपने टेली कार्यक्रमों में भेज ही रहे हैं। मैंने थोड़ा सा अलग हटके इस पूरे बंगाल कवरेज को आपके सामने पेश करने की कोशिश करूंगा। आने वाले दिनों में आप मेरी लगातार रिपोर्ट्स में इनको देखेंगे। आज मैं एक जनरल आपको एक पिक्चर देने की कोशिश करूंगा जो मुझे यहाँ आने पर और यहाँ आने से पहले इसके बारे में तैयारी करते समय नज़र आई है। बंगाल को इसके लिए मैं चार हिस्सों में बांटूंगा कि एक तो इसमें उत्तर बंगाल, मध्य बंगाल, जंगल महल और दक्षिण बंगाल। इन चार हिस्सों में मैं इसको एक तरह से सेग्रीगेट करके आपको बताने की कोशिश करूंगा कि मैं बंगाल को इस चुनाव में किस तरह से देख रहा हूं और मुझे क्या अनुभव हो रहा है जो मैं आप तक संप्रेषित करना चाहता हूं। दो बार से mamata banerjee लगातार चुनी गई। इसके पहले 1977 से करीब 33 साल तक वाम मोर्चे का शासन यहाँ रहा था और उसको हटाने के लिए mamata banerjee के नेतृत्व में देश में लगभग सभी जो भी आप कह सकते हैं कि विरोध जिन्हें आप कहना चाहिए उस समय के वाम मोर्चे का, जो भी अब जिनको भी विरोधी करें वो सब लोग एक साथ थे। बहुत तरह के थे, उसमें अतिवाम भी था और उसमें अति दक्षिण भी था, दक्षिण भी था, मध्य भी था, सब थे। कारपोरेट्स भी थे और आप कह सकते मीडिया भी था, सब चाहते थे उस समय और सबने उस समय की सरकार में बहुत सारी कमियां खोज ली थी और एक एंटी इनकम्बेंसी जनरेट हुई जिसके तहत mamata banerjee सत्ता में आई थी। फिर वो यहाँ एक आइकन बन गई और जैसा उनका जीवन शैली है, बहुत साधारण जीवन शैली है, चप्पल पहन के चलती हैं, दो कमरों में रहती हैं और इस सब की बड़ी चर्चा भी है। अ, कोई निजी जीवन उस तरह से नहीं है। बाद में उनके परिवार के, यानी सीधे नहीं लेकिन भाई के बच्चे वगैरह, वो सब चर्चा में आए और दूसरी चीज़ें आईं। उनकी पार्टी पे बहुत सारे आरोप लगे, उनके सहयोगियों पर बहुत सारे आरोप लगे, चिटफंड के कई घोटालों की यहाँ जांच हुई, उसमें बहुत से लोग आरोपित हुए थे, उसमें से तमाम लोग अब भारतीय जनता पार्टी के नेता हैं। ऐसी बहुत सारी चर्चाएं आप सुन चुके हैं। वर्तमान बंगाल में जो इस बार का चुनाव है, इसमें जो कौतूहल जनरेट हुआ है उसकी वजह है लोकसभा चुनाव में भारतीय जनता पार्टी का अविस्मरणीय प्रदर्शन। भारतीय जनता पार्टी जब से नरेंद्र मोदी जी के नेतृत्व में केंद्र में आई है, तब से बहुत तरह के व्याख्याकार उसमें ये पा रहे हैं कि उसने चुनाव लड़ने के लिए अपने को एक बहुत ही सक्षम मशीन में बदल लिया है। बंगाल चुनाव के बारे में उनकी तैयारियां, उनके काम, उनकी रणनीति और उनके प्रभाव को देख के ये बिल्कुल स्वीकार किया जा सकता है कि ये बात बिल्कुल सच है। और हम ये पा रहे हैं इस चुनाव में। अब तक मुझे अभी कल मैं पहुंचा हूं दोपहर बाद, कुछ मैंने मीटिंग्स की थी, कुछ मैंने चीज़ें पढ़ी जो मुझे दी गई यहाँ से संबंधित, कुछ मैंने वीडियोस देखे, कुछ लोगों की चर्चा सुनी, कुछ मैं घूमा घामा और कुछ जो मेरे पास अपना बैकग्राउंडर था उस सबको मिला के जो मैंने कंपाइल किया, उसके आधार पर मैं कह सकता हूँ कि भारतीय जनता पार्टी ने इस चुनाव को बंगाल में कम से कम बहुत ही रोचक बना दिया है और बहुत चुनौतीपूर्ण बना दिया है। ये सही है कि mamata banerjee भी एक, जैसा मैं उनके बारे में बता रहा था कि वो बहुत ही साधारण तरह का व्यक्तित्व उन्होंने अपना बनाया हुआ है। लोग उन्हें कहते हैं कि वो बंगाल में वामपंथियों से भी ज़्यादा वामपंथी हैं। इस तरह का उन्होंने अपने को निरूपित किया था और लोगों ने उसको स्वीकार कर रखा था। लेकिन उनको जो चुनौती आई है वो उनके इस पूरे जो भी उन्होंने अपना स्वरूप ग्रहण किया था उस पूरे स्वरूप को ही चुनौती दे रही है।
और उन सामाजिक आधारों से दे रही है जिनके बारे में अगले प्रोग्राम्स में जब मैं आपको डिटेलिंग करूंगा तो आप को जानकारी हो कि कुछ कई बात तो मैं आप चौंक जाएंगे। कम से कम दो रिपोर्ट्स मेरे पास हैं इस समय, एक सीएनबीसी में हुई है और एक द हिंदू में हुई है, जो दो बड़े जिम्मेदार पत्रकारों ने की है। उन दोनों रिपोर्ट्स में वही धारणा जो मैं बना पा रहा हूँ, लगभग वैसी ही वहाँ भी मैं बनती हुई उन पत्रकारों के मन में भी देख रहा हूँ। वो क्या है कि औसतन हम ये समझते हैं कि बंगाल जैसे राज्यों में सारी बातचीत वो मुस्लिम वोट्स पर और इन पर केंद्रित हो जाती है, लेकिन बंगाल में कुछ और हो रहा है। इसके अलावा बंगाल में इस बार सबसे ज़्यादा ध्यान सबका है दलित और आदिवासी वोटों पर, और उनकी जो सम्मिलित संख्या है वो मुस्लिम वोटों से कम नहीं है, बल्कि ज़्यादा है। बंगाल में जो भारतीय जनता पार्टी है वो सवर्णों की पार्टी नहीं है, जैसा उसने कई जगह किया है। बंगाल में भारतीय जनता पार्टी दलितों और पिछड़ों की पार्टी है। दलित और पिछड़े हिंदुओं की पार्टी बनके उसने अपने आप को विकसित किया है। आज दलितों में उसका जन समर्थन लोकसभा चुनाव में माना गया कि करीब साठ फीसदी से ज्यादा है, और विधानसभा चुनाव में इसी बात का उनके विरोधियों को अंदेशा है कि अगर इस जन समर्थन को वो कॉबल अप कर सके और इनको मतदाता पेटी तक उसी तरह से पहुंचा सके जैसा वो लोकसभा में ले गए थे, तो कोई मिरेकल हो सकता है। जो भारतीय जनता पार्टी के रणनीतिकार हैं, उनके नेता हैं, उनके दावे भी कुछ इसी तरह के हैं। उनको वो कह रहे हैं कि जो आप सर्वेक्षण देख रहे हैं और दूसरी चीज़ें देख रहे हैं उनको दरकिनार कीजिए, हम बंगाल जीतने जा रहे हैं। इस दावे में कितना दम है इसकी जांच करके हम आपको बताएंगे, लेकिन हम ये आपको ज़रूर बताएंगे आज इस कार्यक्रम में बोलते समय कि ये ये चुनाव इसलिए जाना जाएगा कि भारतीय जनता पार्टी ने जो गैम्बल किया है पिछड़ी जातियों के एक नेता को, दिलीप घोष को अपना प्रदेश अध्यक्ष बनाया है, और दलितों में, बंगाल के दलितों में जो सेंध लगाई है, बहुत बड़े पैमाने पे जन समर्थन जुटाया है, उनको जो हिंदू फोल्ड में लाए हैं, हिंदुत्व के फोल्ड में वो लाए हैं, उसका विधानसभा के चुनाव में क्या नतीजा होने वाला है। कल जब घोषणा पत्र जारी किया mamata banerjee ने, तो उन्होंने भी इसीलिए दलितों को जानबूझकर एड्रेस किया। ये कहा जा रहा है कि जैसे दक्षिण बंगाल ममता जी का गढ़ है जिसमें 126 के आसपास सीटें हैं, उसी तरह से इस समय उत्तर बंगाल और जंगल महल, जहां आज प्रधानमंत्री जी अपनी चार में से पहली रैली कर रहे हैं, वो भाजपा का गढ़ बन गया है। तो दो गढ़ हमारे सामने हैं। मध्य बंगाल में आप कह सकते हैं कि एक तीसरा मोर्चा भी है बंगाल में, जिसे कांग्रेस और लेफ्ट ने बनाया है सीपीएम के नेतृत्व में। उसको आप थोड़ी बहुत उसकी उपस्थिति आप देखते हैं मध्य बंगाल में, कुछ दो जिलों में, खासकर मुर्शिदाबाद और मालदा।
लेकिन बाकी पूरे बंगाल में मामला आमने सामने इन्हीं दोनों के बीच है। और उत्तर बंगाल और जंगल महल में जहां लोग बड़ी संख्या में भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में बोलने वालों को पा रहे हैं, दक्षिण बंगाल में वो mamata banerjee के पक्ष में पाते हैं। दोनों में एक फर्क है। कलकत्ता शहर जिसको ममता का किला बताया जाता है और जिसमें आज भी माना जा रहा है कि भाजपा शायद एक आध सीट जीत पाए शहर की, कलकत्ता पूरा शहर ममता को जिताने की ओर अग्रसर है। वहाँ दलितों की आबादी कुल छः फीसद है, छः फीसद से भी कम है, दलित और ट्राइब दोनों मिला के, ट्राइबल SC/ST दोनों मिला के। तो ये एक बड़ा मेजर फैक्टर होने जा रहा है। और उत्तर बंगाल की कई जगहें हैं और जंगल महल की कई जगहें हैं जहां आप शेड्यूल कास्ट और शेड्यूल ट्राइब की आबादी पाएंगे पचास फीसदी से ज़्यादा है। यानी ऐसी जगहें मुस्लिम डोमिनेटेड एरिया में भी इतना घनत्व नहीं है जितना कूच बिहार और उस तरफ के उत्तर बंगाल की बहुत सारी लोकसभा और विधानसभा सीटों पर घनत्व है आदिवासी और दलित जातियों का। और ये इस चुनाव में बहुत बड़ा रोल करने जा रहा है। तो ये डिटेल्स मैं आपके पास लेके आऊँगा। जो लोकसभा में चुनाव हुआ था उसमें करीब एक सौ इक्कीस सीटों पर भारतीय जनता पार्टी विधानसभा के क्षेत्रों में आगे थी। तो उस लिहाज से तो वो बहुमत से काफ़ी दूर है, क्योंकि दो सौ बानवे सीटें हैं बंगाल में। तो दो सौ बानवे में आप समझ सकते हैं कि एक सौ सैंतालीस सीटें चाहिए किसी को भी बहुमत के लिए। तो बहुमत से उसमें बीस तीस सीटें कम है। हालांकि जैसा कि उनके बारे में और उनकी सामर्थ्य के बारे में चर्चाएं होती हैं, मजाक में लोग ये भी कहते हैं कि अगर भारतीय जनता पार्टी एक सौ पच्चीस सीट, एक सौ तीस सीट तक चली गई तो फिर तीस एम एल ए वो खरीद लेगी। और कांग्रेस से और दूसरी दलों से जैसे टूट के लोग उसके पास आए हैं, आज भारतीय जनता पार्टी की साम के पास विधायकों की संख्या करीब बीस से ज़्यादा हो गई है, तेईस के आसपास लोग बताते हैं। जबकि उस चुनाव में दो सौ, दो हज़ार सोलह में जो चुनाव था उसमें वो सिर्फ तीन सीटें जीते थे विधानसभा में। लोकसभा में ज़रूर वो अट्ठारह लोकसभा सीटें जीत गए और उसके बाद फिर तब से तो इसी वजह से आज हम आपके सामने बैठे हैं और ये चर्चा कर रहे हैं। तो ये सारी चीज़ें हम कंपाइल करके लाएंगे और आपको ये बताएंगे कि क्या वजह है कि इस चुनाव में वो मुद्दा जिसके लिए केंद्र सरकार ने अपने को एक बहुत बड़े जोखिम में डाला था और जिस पर एक बहुत बड़ा देशव्यापी आंदोलन चला था, कोरोना की महामारी आने से ठीक पहले तक जो आंदोलन बहुत चर्चा में था, यानी सी ए ए और एन आर सी का मुद्दा, वो बंगाल के रजत पटल से इस चुनाव में एकदम नदारद है। भारतीय जनता पार्टी तो उसका नाम ही नहीं ले रही है।
অবস্থা হয়ে আছে তেমন নাই কেন ভালো লাগে।
বাংলাদেশি বলে কয়, ভয় তো লাগেই।
हालांकि mamata banerjee की ओर से और उनके प्रचारक तंत्र की ओर से इसको बार-बार दोहराने की कोशिश की जा रही है और कोशिश की जा रही है कि लोगों तक ये जाए, लेकिन लोगों के बीच भी कोई बड़ा मुद्दा नहीं है। तो एक ऐसा फैसला जो फैसला लिया ही कहा जाता है, जिस पर आरोप है कि वो फैसला सिर्फ बंगाल का चुनाव जीतने के लिए लिया गया था, वो मुद्दा इस चुनाव में अब कोई मुद्दा ही नहीं है। ये एक बड़ी मजेदार स्थिति है। तो ये भी आपके सामने लेके आएंगे और आपको बताएंगे कि बांग्लादेश से जो बहुत सारे हिंदू समय-समय पर, मुसलमान भी आए, हिंदू भी आए, जो बंगाली मुसलमान हिंदू दोनों, ये बिल्कुल पोरस बॉर्डर्स थे बहुत समय तक। अभी भी कहा जाता है कि बहुत सी टनल्स हैं जिसमें स्मगलिंग होती है, बीएसएफ वगैरह के लोग उसमें मिले रहते हैं, उसमें ह्यूमन भी है, कैटल भी है और बहुत सारे मटेरियल है। अब बांग्लादेश की पर कैपिटा इनकम बढ़ गई है तो उतनी भगदड़ वहाँ से यहाँ नहीं है, लेकिन बहुत सारे ऐतिहासिक कारणों की वजह से आज़ादी के तुरंत बाद और उसके बाद की बहुत सारी घटनाओं के दौरान और वैसे भी सामाजिक और दूसरे कारणों से बहुत सारे लोग जो बंगाल हमारे हिस्से में है, जो पहले पश्चिम बंगाल कहलाता था, बंगाल कहलाता है, उसमें लोग आते गए। उसमें बहुत सारे हिंदूज हैं जो दलित और इन कम्युनिटीज़ से आए। उसमें ये तर्क भी है कि चूँकि बांग्लादेश में इस्लाम को प्रमुखता मिली और उन्होंने ये पाया वहाँ ढाका में और दूसरी जगहों में कि जो हिंदू वहाँ रह गए थे वो जो शेड्यूल कास्ट और दूसरे तबकों से थे वो उसी तरह के मीनियल कामों में वहाँ लगाए गए जो काम वो छोड़ना चाहते थे, कोई भी छोड़ना चाहता है। तो उन्होंने उन्हें ये फ़र्क महसूस नहीं हुआ कि अगर वो मुस्लिम आबादी में रह रहे हैं और हिंदू धर्म की जातिवादी कुरीतियों से पीड़ित होकर उनको लगता था कि वहाँ उनके साथ न्याय होगा, उन्हें वैसा कोई न्याय वहाँ हासिल नहीं हुआ और वो दूसरे दर्जे के गलीज कामों को करने वाले नागरिक बन के रह गए। ऐसे बहुत सारे लोग यहाँ आके बस गए थे। उनमें एक शंका थी सीएए और एनआरसी को लेके। उस शंका का दोहन अपनी अपनी तरह से तृणमूल कांग्रेस और बीजेपी ने करने की कोशिश की, लेकिन इस चुनाव में वो मुद्दे से बाहर है। वो इसमें भारतीय जनता पार्टी को कितना डेंट कर पाएगी हम लोग देखेंगे। लेकिन एक संकेतक मैं फिर छोड़ना चाह रहा हूं जो आने वाले मेरे प्रोग्राम्स में आप पाएंगे कि ऐसे ही नहीं था कि अमित शाह बंगाल आते थे और उनके कार्यक्रमों में एक कार्यक्रम ये होता था कि वो किसी दलित के यहाँ भोजन करेंगे। वो दिलीप घोष और दूसरे तमाम उनके नेता एक किसी दलित परिवार के यहाँ भोजन करते थे। हम लोग इसकी दिल्ली के प्रेस में और दूसरी जगहों पर राष्ट्रीय प्रेस में बहुत सारे जो आप कह सकते हैं कि लोकतांत्रिक ख्याल के, लिबरल ख्याल के और वामपंथी ख्याल के लोग हैं, ऐसे बहुत सारे लोग उनके इस आचरण की आलोचना करते थे और उसका मखौल उड़ाया करते थे। वो सारे लोग जो दलित मामलों पर अम्बेडकराइट नज़र से देखते हैं उनके लिए भी एक आ, कहा जाए कि आलोचना का मुद्दा होता था, लेकिन उसके निहितार्थ यहाँ आने पे समझ में आ रहे हैं। वो बाकायदा इस सामाजिक समझ के साथ अमित शाह द्वारा उठाए गए कदम थे, जिसके तहत उन्होंने अपनी पार्टी को दलित समाज में और दलितों के दोनों वर्गों में एससी और एसटी में बहुत ढंग से स्थापित किया, जिनकी बहुत बड़ी संख्या बंगाल में है, जिनका इस तरह से सामाजिक तौर पर इसके पहले प्रतिनिधित्व नहीं हुआ था, वो देने की उन्होंने कोशिश की है। उन्होंने पिछड़ी जातियों में एक बड़ी सेंध लगाने के लिए एक पिछड़े को अपना नेता बनाया है। और इस सब का क्या नतीजा है, जो उनके दावे हैं, जो तृणमूल कांग्रेस के नेताओं के दावे हैं, जो इनको लड़ाने वाली मशीनों के दावे हैं, उनके अध्ययन हैं, इन सबको आने वाले प्रोग्राम्स में मैं डिकोड करने की कोशिश करूंगा। तो आज इतना ही शुरू करने के लिए बंगाल से, लेकिन अब मैं जारी हूं और कोशिश करूंगा कि आपको ज़्यादा से ज़्यादा ऐसी इन्फॉर्मेशंस जो मेरे बहुत सारे साथी जिनको इकट्ठा कर रहे हैं उनके अलावा हैं जो, वो इन्फॉर्मेशंस मैं आप तक पहुंचाने की कोशिश करूंगा। आने वाले कार्यक्रमों में आप इनको देखते रहिएगा। धन्यवाद, नमस्कार।
सत्य हिंदी का ऐप डाउनलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर।